बात करें ऐस्ट्रेलिया की तो बहुत सारे सवाज स्टुडेंट्स के रहते हैं कि जिस तरह से ऐस्ट्रेलिया इतना स्ट्रिक्ट नजर आ रहा है तो कैसे समझें कि हम ऐस्ट्रेलिया के लिए लिजिबल हैं कि नहीं हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं तो आज की वीडि जिस पर positive result आते हमने देखे हैं और students को खुद जान लेना चाहिए, खुद अपनी self assessment भी करनी चाहिए, कि हम हमें apply करना चाहिए, कि नहीं Australia के लिए तांकि आपका time भी waste ना हो और आप और अच्छी options पर भी काम कर सके, तो आज बहुत ही ध्यान से सुनिए और देखिएगा ये वीडियो, तांकि Australia को लेकर, profiles को लेकर आपको हर एक point जो है, जरूर clear हो सके, स्वागत है आप सभी का, मैं हूँ हर जोद को और Australia Study Visa को लेकर, और खास profiles को लेकर, पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे, नाविगेटर्स ओवर सीज से, वीजा एक्सपर्ट मिसिस उबी जरूर स्टूडेंट्स को गाइड कीजिए इस बात को लेकर, क्योंकि हर स्टूडेंट्स चाहते है कि मैं Australia apply करूँ मेरा वीजा लग जाए, लेकिन हर एक स्टूडेंट Australia के लिए लिजिबल नहीं है, जैनुन स्टूडेंट की परिभाशा भी जरूर समझाईएगा, और अ स्टूडेंट्स की IELTS score बहुत अच्छा है, CBSE, ICSE से पढ़े हूँ है, not state board, state board जो पंजाब और हर्याना के अलावा उनके accepted है, लेकिन हमारी कोशिश है CBSE और ICSE वाले बच्चे, medical, non-medical या जिनके subjects बहुत अच्छे हैं, arts में जिनका painting या language course हैं, वो मत apply करें, बिलकुल भी आपका time waste होगा, आपके अगर subjects बहुत अच्छे हैं, main four subjects, जिसमें language count नहीं होती है, या कोई भी ऐसा subject है, जो extra है, वो count नहीं होता है, main four subjects, मान लिजे, non-medical वाला है, तो math, English, physics, chemistry, जो ऐसे main four subjects हैं, उन में minimum, जो percentage है, वो 65% होनी चाहिए, या 60% minimum, ठीक है, और IELTS 6.5 band या 6 band minimum होना चाहिए, डिपेंड करता है, university और college पे किसमें जा रहे हैं, यह academic हो गया, अब अगर graduation वाला student है, तो वो 6.5, not less than 6 की requirement है, IELTS score, या PT equivalent, TOEFL भी उसे के equivalency से चलेगा इनका, अगर आपका percentage की बात करें, section 1, 2, 3, 3, तीन university हों में divide किया गया है, किसी भी university की यह 60% से कम लेते नहीं, अगर section 3 है तो 65%, section 1 or 2 है तो 60% से कम नहीं ले रहे हैं, तो जो graduation और under graduation, आप ये दोनों मान के चलिए, कि इनको profile बहुत अच्छा चाहिए, अब अगर graduate बच्चा master में जा रहा है, तो हम बात करेंगे, अगर वो कहीं काम कर रहा है, उसका कोई gap, उसका genuine experience होना चाहिए, उसका genuine experience के साथ, जो company's account में उसको salary आनी चाहिए, ये नहीं कि उन्होंने कोई experience बनवा लिया कहीं से, और वो सब नहीं चलेगा, बिल्कुल नहीं चलेगा, इस समय जो महावल, और वैसे भी नहीं बनाना चाहिए, गले documents आप बिल्कुल बे नहीं बनाने चाहिए, financials अगर आपके पुराने हैं, या one year fees देके, 15 लाग जितने आपको living expenses, three months old शो करने हैं, आपके वो होने चाहिए, अगर बहुत अच्छे extraordinary case है, कि जिसमें university अगर spouse को लेने को तयार है, तो spouse के साथ apply करें, तो ये सारी चीज़ें जो हैं, जहां आपका gap प्लस to all student का gap बिल्कुल नहीं होना चाहिए, subject चारों में आपकी percentage अच्छी होने चाहिए, IELTS आपका अच्छा होना चाहिए, parents की income more than 12 lakhs time देख रहे हैं, ठीक है, अब आपका जो financials तो मैंने का one year का आप देके, और living expenses आप three months old show कर सकते हैं, या bank loan show कर सकते हैं, courses भी अगर आप अच्छे लोगें, business के अलावा अगर आप लेते हो, कोई health का course लेते हो, IT related अच्छे course लेते हो, cyber security लो, artificial intelligence लो, business analytic लो, cloud computing, उसमें visa rejection के chances बहुत कम हैं, आपकी university अच्छी हो, आपका course अच्छा हो, financial document ठीक हो, आपका academic record ठीक ह तो आपका rejection के chances नहीं हैं, जी, जी, बिल्कुल, और मैम, last में जुरूर जो भी students के सवाल हमारे पास आ रहे हैं, 22% वालों के वालों के, कि वो अभी apply कर सकते हैं, या फिर उनके लिए chances ना के बराबर दिखते हैं, नहीं हर जो, मैं किसी भी ऐसे बच्छे को STEM guide नहीं प्लीज, आस्ट्रेलिया के लिए profile में को भी कमी ना हो, फिर visa chances हैं, ये तो बच्छे का बहुत loss होता है, बिल्कुल, so, students को ये बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए, कि आस्ट्रेलिया clear cut है, अपनी profiles को लेकर, कि हम ऐसी profiles को visa देंगे, और जो student जैसे कि हम बात करें, 22% वा नहीं है, लेकिन फिर भी अगर students काई बार apply करते हैं, कि देखते हैं, शायद तो शायद वाली कोई यहाँ पर space ही नहीं है, so, इसलिए students विल्कुल, अच्छी तरह से समझ लें, कि जो picture clear की है, Australia ने, कि जो guidelines है, उसके accordingly आगे बढ़े, genuine student है, recent pass out है, funds को लेकर, और अपने courses को लेकर आप aware हैं, तो आगे बढ़े, आपको खुछ self-assessment भी करवानी चाहिए, माहिर सला चाहिए, तो ज़रूर जो number displays पर call करके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं, अच्छा होगा, अगर आप अपने documents लेकर, navigators overseas के office आए, whatsapp भी कर सकते हैं, assessment करवाएं, right options के बारे में जान पर अपना Australia का study visa हासिल कर सकते हैं, तो आगे भी हम इसे तरह से और informative videos लेकर आते रहेंगे, फिल हाल के लिए हमें दीजिये इजाज़त, thank you so much, thank you